दिल्ली में होली की रात एक बड़ा सड़क हादसा हुआ। इस हादसे में दो लोगों की मौत हो गई। रिपोर्ट के मुताबिक नई दिल्ली के मलाई मंदिर इलाके में तेज रफ्तार थार की चपेट में आने से दो लोगों की मौत हो गई, जबकि बच्चों समेत आठ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। पुलिस ने बुधवार को यह जानकारी दी। वहीं पुलिस के अनुसार मरने वालों की पहचान मुन्ना और समीर के रूप में हुई है। उन्होंने अस्पताल में इलाज के दौरान दम तोड़ा। वहीं अन्य सभी घायलों का अस्पताल में इलाज जारी है। दिल्ली पुलिस के एक अधिकारी ने कहा कि प्रारंभिक जांच के दौरान यह पता चला कि थार कार का चालक तेज गति से गाड़ी चला रहा था और उसने चालक नियंत्रण खो दिया, इस वजह से यह हादसा हुआ। पुलिस ने कहा कि थार ने पैदल चल रहे लोगों को हिट करने के अलावा दो अन्य वाहनों को भी टक्कर मारी है। पुलिस अधिकारी ने बताया कि सभी घायलों का एम्स के ट्रामा सेंटर में इलाज जारी है। पुलिस के मुताबिक घायल लोग शिवा कैंप, वसंत विहार और एकता विहार आर के पुरम के रहने वाले हैं। पुलिस का कहना है कि दुर्घटना में एक थार, दो कार और तीन वेंडर साल्टर क्षतिग्रस्त हो गए। वहीं पुलिस ने बताया कि 8 मार्च को शाम साढ़े सात बजे दिल्ली के वसंत विहार पुलिस स्टेशन में इस हादसे को लेकर पीसीआर कॉल प्राप्त हुई थी। इसके बाद पुलिस मौके पर पहुंची और आगे की कार्रवाई की। घायलों को फौरन अस्पताल पहुंचाया गया। पुलिस ने कहा, इस मामले में भारतीय दंड संहिता की धारा 304 ए के तहत मामला दर्ज किया जा रहा है। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है और अन्य एंगल भी देख रही है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।